नमस्कार दोस्तों, कांग्रेस खास तौर से सोनिया गांधी और राहुल गांधी के परिवार की मुसीबतों का अंत होते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। राजनीतिक रूप से तो वो किस कदर कमज़ोर हो चुके हैं ये हम आप सभी जानते हैं। अलग-अलग प्रदेशों में किस तरीके से टूट-फूट हुई है, विधायक भी भागे हैं, पदाधिकारी भी भागे हैं, लगातार राज्यों में पराजय का सामना भी उनको करना पड़ा है। कुछ राज्यों को अपवाद स्वरूप अगर हम छोड़ दें, वाड्रा ने किस तरह की स्थितियां परिस्थितियां पूरे परिवार के सामने पेश कर दी और किस तरीके से कांग्रेस बैक गियर में चली गई, ये भी हमसे आपसे किसी से छिपा हुआ नहीं है। और अब जो एजेएल और यंग इंडिया लिमिटेड से जुड़ा हुआ मामला सामने आया है, उसने तो इस परिवार को बिल्कुल बैकफुट पर धकेल दिया है और अपने बचाव में ये परिवार कुछ भी कहने की स्थिति में दिखाई नहीं दे रहा है। और इन हालातों में भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के इस प्रथम परिवार पर बड़ा अटैक किया है, ये कहते हुए कि परिवार और व्यापार साथ-साथ चलते हैं और उसे ऊपर राजनीति का फ्लेवर दे दिया जाता है। मामला है इनकम टैक्स अपीलीय प्राधिकरण के एक फैसले का। इसमें ये कहा गया है कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मोतीलाल वोरा, ऑस्कर फर्नांडिस, सुमन दुबे, सैम पित्रोदा, इन सब ने मिलकर जो एजेएल है यानी नेशनल हेराल्ड चलाने वाली कंपनी, उसका जिस तरीके से यंग इंडिया लिमिटेड के द्वारा अधिग्रहण किया गया और केवल पचास लाख रुपए खर्च करके, इन्वेस्ट करके जो नब्बे करोड़ की देनदारी थी एजेएल की तरफ, उसके सापेक्ष में किस तरीके से दो हज़ार करोड़ रुपए की संपत्ति का एक तरीके से अधिग्रहण किया गया या उस पर कब्जा किया गया और किस तरह दो हज़ार दस में यंग इंडिया लिमिटेड बनाते हुए तथ्यों को छुपाया गया, घालमेल किया गया, गोलमाल किया गया, हेराफेरी करने की नीयत से जो सही तथ्य थे वो रजिस्ट्रेशन के समय छिपाए गए और ये नहीं बताया गया कि एजेएल या यंग इंडिया लिमिटेड के पास कितनी संपत्ति है और किस तरह की लेनदारी और किस तरह की देनदारी है।
उस सबको देखते हुए और कांग्रेस पर एक बड़ा आरोप लगाते हुए, ख़ास तौर से इस परिवार पर और यंग इंडिया लिमिटेड के शेयर जिनके पास हैं उन पर आरोप लगाते हुए इनकम टैक्स अपीलीय प्राधिकरण ने सौ करोड़ रुपए की जो फाइल है देनदारी की, उसको फिर से खोलने के संकेत दे दिए हैं। और ये मामला केवल यहीं तक सीमित नहीं है। अब कांग्रेस पार्टी पर भी जो टैक्स में छूट मिली हुई है वो गाज गिर सकती है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि 2000 करोड़ की एजेएल की संपत्ति पर एक तरीके से कब्जा करने के लिए किस तरह का खेल गांधी नेहरू परिवार ने खेला। और अब न केवल ये परिवार आर्थिक अपराध के संकट में है, बल्कि इन्होंने पार्टी को भी, कांग्रेस को भी एक बड़े संकट की तरफ धकेल दिया है। ये पूरा मामला क्या है? आपको याद होगा जवाहरलाल नेहरू ने नेशनल हेरल्ड अखबार की स्थापना की थी। 2008 में इस अखबार का पब्लिकेशन बंद हो गया, लेकिन इस अखबार के पास दिल्ली में, मुंबई में, चंडीगढ़ में, पंचकुला में बेशकीमती ज़मीनें हैं। कांग्रेस ने नेशनल हेरल्ड चलाने वाली कंपनी एजेएल को नब्बे करोड़ रुपया दिया था और जब ये अखबार का प्रकाशन बंद हुआ तो एक मोटा आकलन ये लगाया गया कि इसकी सारी संपत्ति परिसंपत्ति करीब करीब 2000 करोड़ रुपए की है। 2010 में यंग इंडिया लिमिटेड के नाम से एक नई कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराया गया और ये कहा गया कि ये चेरिटेबल इंस्टीट्यूट की तरह काम करेगी। इसमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी, सुमन दुबे और सैम पित्रोदा, जिन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान जो हुआ सो हुआ का नारा दिया था सिखों के बारे में, सिख विरोधी दंगों के बारे में, और जो इस परिवार के काफ़ी करीबी भी हैं, ये सब उसके शेयर होल्डर बनाए गए। ये कहा गया कि जो नई ये कंपनी या इंस्टीट्यूट खोला गया है यंग इंडिया लिमिटेड के नाम से, ये ख़ास तौर से जो भारत के युवा हैं उनको लोकतांत्रिक और धर्मनिरपेक्ष मूल्यों में ट्रेंड करेगी, अतः इसको इनकम टैक्स से छूट दे दी जाए। उस समय चूँकि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, इसलिए बड़ी आसानी से इसे इनकम टैक्स से छूट दे दी गई। और इसके बाद कांग्रेस ने एजेएल की जो देनदारी थी नब्बे करोड़ रुपए की, उसको यंग इंडिया लिमिटेड को ट्रांसफ़र कर दिया। यानी यंग इंडिया लिमिटेड को कहा गया कि आप एजेएल से वो नब्बे करोड़ रुपया ले लीजिए और पचास लाख रुपए में जो शेयर थे एजेएल के वो परिवार के पास आ गए। इनमें से छिहत्तर प्रतिशत जो शेयर हैं वो सोनिया गांधी और राहुल गांधी के पास रहे और बाकी में मोतीलाल वोरा, ऑस्कर फर्नांडीज वगैरह रहे। इस तरीके से करीब करीब दो हज़ार करोड़ की संपत्ति का जो मालिकाना हक था वो परिवार के पास आ गया। यानी सारी ज़मीनें, चाहे दिल्ली की, चाहे चंडीगढ़ की, चाहे पंचकुला की, चाहे मुंबई की। इसके बाद इनकम टैक्स की कार्रवाई शुरू हुई। ये पूछा गया कि चैरिटेबल बता कर के इसमें व्यावसायिक लेनदारी देनदारी क्यों हुई, शेयर जो, जो ट्रांसफ़र हुए हैं उनकी जानकारी क्यों नहीं दी गई और इतनी संपत्ति के मालिक बन गए हैं इसका खुलासा क्यों नहीं किया गया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से ये भी कहा गया कि आप चेरिटेबल इंस्टीट्यूट चलाने के काबिल नहीं हैं, लिहाजा सौ करोड़ रुपया इनकम टैक्स जमा कराइए। और उस समय मौके मुआयने किए गए, देखा गया कि जो ज़मीन दिल्ली में अखबार के संचालन के लिए अलॉट की गई थी वहाँ से अखबार का प्रकाशन तो बंद हो चुका है और उस ज़मीन पर जो भवन का निर्माण किया गया था वो किराए पर उठा दिया गया है और उससे लाखों रुपए की आमदनी किराए से हो रही है, लिहाजा लैंड लीज को रद्द कर दिया गया। ये मसला अपीलीय प्राधिकरण से पहले इनकम टैक्स अथॉरिटी के पास भी गया, कमिश्नर इनकम टैक्स के पास भी गया, यानी तीन तीन कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई और अंततः प्राधिकरण ने ये माना कि जो सौ करोड़ रुपए की डिमांड इनसे की गई है वो बिल्कुल सही है, यानी वो फाइल फिर से खुल रही है। और इनकम टैक्स अपीलीय प्राधिकरण ने अपने फैसले में क्या-क्या कहा, ज़रा इस पर भी गौर फरमाइए। उसने कहा कि केवल झूठ ही नहीं बोला गया बल्कि सच्चाई को छिपाने की कोशिश की गई।
और यंग इंडिया लिमिटेड एक बड़ी संपत्ति को अपने हक में करने का उपकरण बना दिया गया। केवल 50 लाख रुपए में 90 करोड़ की देनदारी के मद्देनज़र 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति पर एक तरीके से कब्जा कर लिया गया। और प्राधिकरण के इस फैसले के बाद जाहिर है, जिस भारतीय जनता पार्टी पर राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव के दौरान तरह तरह के आरोप लगाए, ख़ास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर, उसके आलोक में भाजपा कहाँ चूकने वाली थी। रविशंकर प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये गंभीर आरोप लगाए कि ये हेराफेरी और गोलमाल का मामला है। परिवार और व्यापार साथ साथ चलते हैं और जो हमारे आरोप रहे हैं इस परिवार के बारे में, उसकी अब वैधानिक और आधिकारिक पुष्टि हो गई है। उन्होंने ये भी कहा कि 50 लाख रुपए से 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति किस तरह बनाई जाती है, ये जो मॉडल है, इसकी भी जांच पड़ताल होना बहुत ज़रूरी है। अब तक तो देश के सामने वाड्रा मॉडल ही था, अब ये परिवार का नया मॉडल सामने आया है। उन्होंने ये भी कहा कि सोनिया गांधी और राहुल गांधी अब भ्रष्टाचार पर बातचीत करना बंद करें और पूरे देश को सच्चाई बताएं। जाहिर है, पहले से ही बैकफुट पर रही कांग्रेस ने इस नए मामले के खुलासे ने और बैकफुट पर धकेल दिया है और सोनिया गांधी और राहुल गांधी इस पूरे मामले पर चुप्पी साधे हुए हैं। जो उनके वकील नेता हैं, उनकी तरफ से भी किसी तरह की कोई सफाई अभी तक नहीं आई है और भारतीय जनता पार्टी गांधी नेहरू परिवार पर हमलावर मुद्रा में है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।